श्री हरिवन्स इराधावल्लब श्री हरिवन्स इस समय आप विरिंदावन धाम में परिक्मा मार्ग में संत महात्माओं के दर्षन कर रहे हैं आगे आप देखेंगे श्री कृष्ण परणामी मंदिर के दर्षन आपको होंगे वहें आपको यम्ना रसरानी जी के दर्सन होंगे परिक्मा मार्ग के सुन्दर दर्सन होंगे यहाँ इस्तان़ आपको जो दिख रहा है यहाँ परिक्मा मार्ग में मदन मोहन टेमपल मंदिर से बहुत पहले पड़ता है जस इस इस्तान के बगल में एक कदम का विर्ख्ष है जो कि भगवान श्री कृष्ण के समय का है उसी कदम के विर्ख्ष से चड़कर भगवान श्री कृष्ण ने यमना में छलांग लगाई थी और कालिया नाग का दमन किया था बस इसी इस्थान के बगल का हिस्थान है तो यहाँ आपको इस्थान दिख रहा है यहाँ पे भगवान श्यू के दर्शन हो रहे हैं सावन का महना चली रहा है और यहाँ अनमान जी की भी आपको दर्शन हो रहे हैं पानी की यहाँ विवस्था हो गई है नल से पानी आता है और हारा पानी नहीं रहता है पी सकते हैं और रिच्छ, लतापता के दरशन कर रहे हैं, आप लोग, और बहुत सुन्दर, लतापताओं के दरशन हो रहे हैं, तीधे आप देखेए, हनुमान जी के भी आपको दरशन हो रहे है वरिंदावन धाम में, श्यू उनके नेत्र आपको दिखाई दे रहे हैं तीसरा नेत्र भी दिख रहा है और सुंदर सुंदर लटा पताएं जो किराधरानिय की सफियां हैं आपको दिख रहे हैं यहाँ इस्थान हरा भरा है यहाँ पर विष्राम करने वाले लोग आ जाते हैं विश्राम करते हैं क्योंकि च्छाएं रहती है आपर भूप से बचाओ रहता है लोग विश्राम भी करते हैं देखिए संत महात्मा यहाँ पर आके बैठेंगे बैठने की अच्छी विवस्था दी गई है पर एकमा मार गए है और बड़े-बड़े संत महात्मा भी यहाँ पर बैठेंगे तो समाने जन भी बैठ सकते हैं देखिए बैठे हुए हैं संत महात्मा आपस में चर्शा कर रहे हैं यह सब ब्रजवासी हैं किये गए क्रिया कलापों में आप किसी प्रकार का दोस दर्शन मत करिएगा ब्रजवास करते हैं व्रिंदावन वास करते हैं व्रिंदावन महारानी जी का घर है महारानी जी की इच्छा से ही तो रह रहे हैं यहाँ जो दर्शन हो रहा है आपको यहाँ अटला चुंगी के आगे श्रीकिष्ण प्रणामी मंदिर आए, जो की काच का मंदिर कहा जाता है, पूरा मंदिर काच से बना हुआ है, रंगीन, सुंदर, भगवान की विबिन लिलाएं, इस मंदिर में उकेरी गई हैं, युगल सरकार के भी दर्सन होंगे आपको यहाँ पे, तो श्रीकिष्ण पड़ामी मंदिर में आगर भविता सुंदरता के दर्शन करिए भगवान की मन मोहक विबिन प्रकार की लीलाएं बाले लीलाओं के दर्शन करिए भगवान द्वारा स्री किशन द्वारा कंस का यहां पे दमन किया गया था उसके आप दर्शन करिए तो ये देखिए भगवान द्वारा रास महरास किया जा रहा है उसके आपको दर्शन हो रहे हैं ये देखिए होली का दर्शन हो रहा है तो बहुत सुन्दर है यह मंदिर आप आके जब अपनी आँखों से देखेंगे तो आपको अपार गुना आनंद प्राप्थ होगा कृष्ण पुणामी मंदिर अटल्ला चुंगी से जश्ट सौ मीटर आगे दूरी पर है ज़्यादा दूर आपको नहीं जाना है ये देखिए कितना भवे मंदिर है बहुत सुन्दर मंदिर है खंबे भी कांच के बने हुए कांच चिपकाया गया है आप आकर विरिंदावन धाम में सुन्दर सुन्दर मंदिर में हमारी यूगल सरकार के दर्सन करके किरतार्थ हो ये विरिंदावन धाम आना ही बहुत बड़ा सुब होता है अब ही यहाँ पे हम ब्रिंदावन धाम में परिकमा मार्ग में एक विसेश इस्थान में आ गए है यहाँ विसेश इस्थान अपनी प्राचीन इस्थिति को बनाए हुए है यहाँ रज ही रज चारोर दिखेगा यहाँ पर विजली का कोई साधन नहीं है तुरिश लता पताएं है तो यहाँ इस्थान आप कमेंड करके बताईएगा कौन सा इस्थान है यहाँ यहाँ की रज को आप अपने सरीर में धाल करेंगे तो भगवान का प्रेम प्राप्ट होगा भगवान के चरण यहाँ पड़े हुए हैं लादारानी के चरण पड़े हैं गौपियों द्वारा रोया गया आंसू जब गिरता है जमीन पर तो आंसू से भीगा हुआ यहाँ रिंदावन है यहाँ इस्थान भी है सन्थ महात्मा जब भगवान के लिए रोते हैं उनके आँसू से अभिशिक्प यहाँ भूमी है, बेखिए हम लोग आ गए हैं, वरिंदावन धाम में, परिक्मा मारग में संत महत्मा के दर्सन हो रहे हैं, यह संत महत्मा जश्ण यमना जी के सामने विराजमान ही, यमना रष्णानी के दर्सन हो रहे हैं, जगा जगा मेरी स्वामिनी का नाम लिखा हुआ है श्री राधा नाम लिखा हुआ है भगवान श्री कृष्ण का नाम लिखा हुआ है तो इतने सुन्दर इस्थान में वो आप दर्सन कर रहे हैं तो दर्सन करते हुए हम पर एक किरपा करिए भगवान श्री राधारानी का नाम लीजिए राधा बल्लक्ती हरीवंस नाम लीजिए या फिर आपको जो भी नाम परसंद हो वो नाम लिया करिए और कमेंट में श्री राधा कर लिएगा घाट के दर्सन हो रहे हैं केसी घाट आरती घाट तो बहुत से घाट आपको देखने को मिलेंगे यह देखिए यमना जी के आपको दर्शन हो रहे हैं परिक्मा लोग लगा रहे हैं प्राची निहाइस खान है 1990 के दसक के व्रिंदावन का वीडियो भी हमारे चैनल में है आप उसको दर्शन कर सकते हैं राधा वल्लब श्री हरीवन्स